वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर, which is the part of study for civil services. दोस्तों आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं uttarpradesh का बजट 2023-24 के बजट के महत्वपूर्ण तथ्य जो है उनको कवर करेंगे। आपके पीसीएस के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, साथ ही आपके वर्ष भर में जो भी आगामी परीक्षाएँ हैं सबके लिए इंपॉर्टेंट, चाहे आपका जो यूपी की, आपकी यूपी ट्रिपल एस सी के तहत होने वाला जूनियर असिस्टेंट का एग्जाम हो, B D O, B E O, R O, R O, कोई भी परीक्षा हो, सबके लिए आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर बात करें वित्तीय बजट 2023-24 की, तो यह उत्तर प्रदेश के वार्षिक बजट का जो है आकार कितना था, 6.90 लाख करोड़ रुपए था और ये अभी तक के इतिहास का सबसे बड़ा बजट बताया जा रहा है। ठीक है, इसका लक्ष्य क्या था? इसका लक्ष्य है यूपी को एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाना, ये लक्ष्य हासिल करना इस बार के बजट में बताया गया। उत्तर प्रदेश देश का सबसे बड़ा राज्य है जिसकी अनुमानित जनसंख्या 24 करोड़ है, तो जनसंख्या के आधार पर सबसे बड़ा राज्य है और सबसे बड़ा बजट भी यहाँ का बताया गया है अभी तक उत्तर प्रदेश के इतिहास में। 6.90 लाख करोड़ इसका आकार था, ये कुल आकार है, याद रखें। ठीक है, इसके बाद अगर बात करें उत्तर प्रदेश देश का सबसे बड़ा उपभोक्ता भी है। ठीक है, जब जनसंख्या सबसे ज़्यादा है तो उपभोग भी सबसे ज़्यादा होगा और सबसे बड़ा श्रम बाजार भी है। ठीक है, जिसका देश के सकल घरेलू उत्पाद में योगदान कितना है, 8% है। अगर देश की जीडीपी की बात करें तो देश की जीडीपी में उत्तर प्रदेश का 8% योगदान रहता है, 8% से अधिक ही है रहने का अनुमान है। उत्तर प्रदेश के सकल राज्य घरेलू उत्पाद, अगर उत्तर प्रदेश के सकल राज्य घरेलू उत्पाद की बात करें G S D P gross state domestic product की अगर बात करें तो ये 16.8 की वृद्धि इसमें दर्ज की गई है, जो कि 2021-22 में राष्ट्रीय विकास दर से अधिक है। ठीक है, तो ये वृद्धि, ये इंक्रीमेंट जो हुआ है, ये जो वृद्धि हुई है, जो इंक्रीज हुई है, इसको जरूर याद रखें। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला अगला जो तथ्य है वो देखते हैं। वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए अगर बात करें तो सकल राज्य घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर 19% नाममात्र अनुमानित की गई है। तो अगर पिछले वर्ष की देखें 2021-22 की तो 16.8% की वृद्धि देखी गई है और अगर आगे आने वाले वर्ष की देखें 23-24 की तो इसमें बताया गया कि 19% ही जो है इसमें वृद्धि अनुमानित है, इतना जो है अनुमान लगाया गया है। वैश्विक मंदी के दौर में प्रदेश की अर्थव्यवस्था की विकास दर उत्साहजनक रही है। वर्ष 2017 से पहले बेरोजगारी दर 14.4% थी, 2017 से पहले की बात कर रहे हैं, और अभी ये घटकर कितनी रह गई है, लगभग 4.2% रह, रह गई है। तो देख रहे हैं आप बेरोजगारी की ये जो आंकड़े बताए हैं, अब देखते हैं कितना सही है, आप अपनी राय कमेंट करके बताएँ। इसके बाद इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। सबसे पहली बात तो याद रखना है यहाँ के वित्त मंत्री का नाम, उत्तर प्रदेश के वित्त मंत्री हैं सुरेश कुमार खन्ना, इनके द्वारा ये जो है बजट पेश किया गया। राज्य विधानसभा में 22 फरवरी 2023 को उत्तर प्रदेश राज्य बजट जो है 2023-24 पेश किया गया। यह अमृतकाल का पहला बजट है, योगी सरकार का सातवां बजट है, ये आंकड़े याद रखने हैं। योगी सरकार का सेवेंथ नंबर का बजट है, अमृतकाल का पहला बजट है और योगी 2.0 का दूसरा बजट है।
इसके अलावा बजट 2023-24 उत्तर प्रदेश के इतिहास का सबसे बड़ा बजट है। यह बजट वित्त मंत्री सुरेश कुमार खन्ना का लगातार चौथा बजट है। अगर इनके उससे देखें कि इनके द्वारा वित्त मंत्री के रूप में इन्होंने चौथी बार ये बजट पेश किया है। 2023-24 के बजट जो है उत्तर प्रदेश बजट की थीम क्या है? आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश, ये इसकी थीम है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश 2023-24 का जो बजट है छः दशमलव नौ लाख करोड़ रुपए का बजट है। अगर पिछले वर्षों से इसकी तुलना की जाए, यानी कि 2022-23 से देखा जाए तो 2022-23 का आकार था छः दशमलव एक पाँच लाख करोड़, ठीक है। उसके बाद इसमें जो है और वृद्धि की गई, तैंतीस हज़ार सात सौ उनहत्तर दशमलव पाँच पाँच करोड़ का पूरक बजट आया, सप्लीमेंट्री बजट आया, कुछ और नई योजनाएं थी उनको शामिल किया गया, ठीक है। तो उनके इन्वेस्टमेंट के लिए कुछ और बजट इसमें ऐड किया गया। तो कुल मिलाकर अगर ये वाला और जो पहले बजट आया था दोनों मिला लें तो भी मिलाकर छः दशमलव पाँच लाख करोड़ ही होगा दो हज़ार बाईस तेईस का, और उससे भी ये ज़्यादा है, दो हज़ार तेईस चौबीस का छः दशमलव नौ लाख करोड़ है, ठीक है। दो हज़ार तेईस चौबीस के बजट में बत्तीस हज़ार सात सौ इक्कीस दशमलव नौ छः करोड़ रुपए की नई योजनाएं शामिल की गई हैं, ठीक है। तो इसमें कुछ नई योजनाएं हैं जिनको शामिल किया गया है, इसलिए बजट का आकार भी बढ़ा है। ये बजट आत्मनिर्भर यूपी बनाएगा, ये तो थीम ही है। ये बजट उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था को आगे पाँच साल में एक ट्रिलियन बनाने का आधार है। तो ये हमने पहले ही देख लिया कि उद्देश्य क्या है, उत्तर प्रदेश की जो अर्थव्यवस्था है उसको एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाना है। भारत की जीडीपी में उत्तर प्रदेश का योगदान आठ प्रतिशत से अधिक है। राजस्व अधिशेष दो हज़ार तेईस चौबीस की अगर बात करें तो यह कितना है, यह है अड़सठ हज़ार पाँच सौ ग्यारह दशमलव छः पाँच करोड़, यानी कि दो दशमलव आठ एक प्रतिशत। राजकोषीय घाटा कितना है दो हज़ार तेईस चौबीस का, चौरासी हज़ार आठ सौ तिरासी दशमलव एक छः करोड़, तीन दशमलव चार आठ प्रतिशत। कुल कर्ज और कुल देनदारियाँ सात दशमलव आठ चार लाख करोड़ रुपए, उत्तर प्रदेश की जीडीपी का लगभग बत्तीस दशमलव एक प्रतिशत है, ठीक है। इसके बाद उत्तर प्रदेश बजट दो हज़ार तेईस चौबीस के आंकड़े अगर देखें तो छः दशमलव आठ तीन लाख करोड़ प्राप्तियां हैं। अब ये प्राप्तियां कैसी, धन की प्राप्ति है, धन कहाँ से आता है, रुपया कहाँ से आता है, रुपया कहाँ को जाता है, ये आगे हम देखने वाले हैं। तो ये जो धन की प्राप्ति है छः दशमलव आठ तीन लाख करोड़ की प्राप्ति है, जिसमें पाँच दशमलव सात लाख करोड़ राजस्व प्राप्ति है, प्लस इसमें एक दशमलव एक दो लाख करोड़ पूंजीगत प्राप्ति है। इसके अलावा छः दशमलव नौ लाख करोड़ रुपए का व्यय होगा, तो जितना मिलेगा उससे कहीं ज़्यादा व्यय करेंगे तो इसको ही जो है घाटा कहा जाता है। पाँच दशमलव जीरो दो राजस्व के लिए जाएगा और एक दशमलव आठ सात पूंजी के लिए जाएगा। दो हज़ार तेईस चौबीस में उत्तर प्रदेश का कर राजस्व क्या होगा, कर राजस्व बराबर राज्य का स्वयं का कर, जितना स्वयं का कर है वो इतना करोड़ रुपए है, और केंद्रीय कर में हिस्सा, जो केंद्र का कर है उसमें हिस्सा, ये सब जो है ये मिलाकर हो जाएगा उत्तर प्रदेश का कर राजस्व। राजस्व में सबसे ज़्यादा खर्च किसमें होगा, वेतन में होगा। तो ये चीज़ें एक आध कभी पूछ लेते हैं फैक्ट के तौर पर। इसके बाद उत्तर प्रदेश के कर राजस्व में सबसे ज़्यादा कर किससे आता है, जीएसटी से आता है, goods and service tax GST, ठीक है। इससे आता है वस्तु एवं सेवा कर जिसको कहा जाता है, तो राज्य का आता है फिर केंद्र, और इसके अलावा राज्य उत्पाद शुल्क से आता है फिर इसके बाद, ठीक है। तो राज्य का जीएसटी सबसे ज़्यादा, उसके बाद केंद्र का जीएसटी, फिर राज्य उत्पाद शुल्क से पैसा आता है, फिर बिक्री कर से, ठीक है। इसके बाद कुल राजस्व जो है, कुल कर राजस्व कितना है, तो ये है चवालीस हज़ार चार लाख पैंतालीस हज़ार आठ सौ इकहत्तर दशमलव पाँच नौ करोड़, जिसमें सबसे ज़्यादा जीएसटी से आएगा, ठीक है, लगभग इतना पैसा जो है जीएसटी से आता है, जिसमें राज्य जीएसटी का जो है, राज्य जीएसटी कितनी है, ये दस लाख आठ हज़ार दो सौ बारह करोड़ है और केंद्र की जीएसटी का हिस्सा इतना है, ठीक है। दूसरा राज्य उत्पाद शुल्क और तीसरा बिक्री कर, ये जो है बताया गया है कि सबसे ज़्यादा व्यय, जो सबसे ज़्यादा राजस्व कहाँ से आता है, तो जीएसटी से आता है। और जीएसटी में भी यहाँ पे बता दिया गया है कि राज्य जीएसटी से ज़्यादा पैसा आता है तो राज्य जीएसटी से इतना, इतने करोड़ रुपए मिलेंगे। केंद्र जीएसटी जो होता है, केंद्र से जो गुड्स एंड सर्विस टैक्स जो केंद्र वाला होता है उससे इतना मिलता है। दूसरे नंबर पर यहाँ पर भी देखा था हमने कि राज्य उत्पाद शुल्क है दूसरे नंबर पर, तो यहाँ पर ये वही बताया गया है। और तीसरे नंबर पर बिक्री कर है, ठीक है। तो ये क्रम जो है पूछ सकते हैं एग्जाम में, ये याद रखें। इसके बाद यहाँ पर देखते हैं रुपया कहाँ से आता है, कहाँ को जाता है, तो ये थोड़ा सा जूम करते हैं। रुपया कहाँ से आता है, ठीक है, रुपया जो है आपका आता है 2023-24 का ये चार्ट है, इसमें देखते हैं सबसे ज़्यादा जो है जीएसटी से आता है रुपया, तो जीएसटी तो हो ही जाएगा। स्वयं का कर राजस्व अड़तीस दशमलव आठ प्रतिशत स्वयं के कर राजस्व से आएगा। करेतर राजस्व से तीन दशमलव पाँच प्रतिशत आता है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जो आएगा यहाँ से आएगा। फिर केंद्रीय करों में राज्यांश से सत्ताईस प्रतिशत आएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको एक चार्ट के रूप में दिखाया गया है, इससे आसान होगा याद रखना। फिर केंद्र सरकार से सहायता अनुदान से चौदह दशमलव नौ प्रतिशत आएगा पैसा। लोक ऋण से आता है चौदह दशमलव छः प्रतिशत। इसके बाद है करेतर राजस्व तीन दशमलव पाँच प्रतिशत और फिर यहाँ पर आएगा आपका लोक लेखा शुद्ध से आएगा जीरो दशमलव आठ प्रतिशत और ऋण और अग्रिम वसूली जो होती है उससे जीरो दशमलव चार प्रतिशत रुपया आता है, ठीक है। अब जाता कहाँ कहाँ है पैसा, जाएगा खर्च कहाँ कहाँ पर होगा, तो सबसे ज़्यादा जो है यहाँ पर खर्च होता है पूंजीगत परिव्यय में इक्कीस दशमलव सात प्रतिशत जो है बजट का पूरा यहाँ पूंजीगत परिव्यय में खर्च हो जाता है। ऋणों का प्रतिदान जो है तीन दशमलव एक प्रतिशत, ऋण और अग्रिम जो है एक दशमलव चार प्रतिशत, वेतन और सरकारी कर्मचारी में बारह दशमलव सात प्रतिशत जाता है, वेतन और सहायता प्राप्त जो संस्थाएं हैं उनमें ग्यारह दशमलव सात प्रतिशत रुपया जाएगा, ठीक है। स्थानीय निकायों को सम, समनुदेशन देने के लिए तीन दशमलव पाँच प्रतिशत रुपया जाएगा। सब्सिडी पर तीन दशमलव नौ प्रतिशत रुपया खर्च हो जाता है। सहायता अनुदान में नौ दशमलव दो प्रतिशत खर्च हो जाता है। इसके अलावा पेंशन में अच्छा खासा पैसा बारह दशमलव एक प्रतिशत जाता है। ब्याज में सात दशमलव चार प्रतिशत जाता है। अन्य राजस्व जो व्यय होते हैं उनमें तेरह दशमलव तीन प्रतिशत रुपया जाता है, ठीक है। तो ये बताया गया है तेईस चौबीस का रुपया आता है जाता है, इसके बारे में जाना। इसके बारे में इसके बाद और तथ्य देखते हैं। उत्तर प्रदेश का राज्य ऋण जो है जीएसडीपी का बत्तीस दशमलव एक प्रतिशत है, ये हमने पहले भी देख लिया, जिसमें सबसे ज़्यादा बाईस दशमलव छः प्रतिशत बाजार ऋण है। उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति 2022 आई, इसके बारे में देखते हैं। उत्तर प्रदेश बजट 2023 में 10 लाख करोड़ का निवेश का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति 2022 के तहत अगले पाँच वर्षों में बीस हज़ार नौकरियों का सृजन भी किया जाएगा। अभी नौकरियां कैसे, जैसे कि किसी क्षेत्र को पर्यटन क्षेत्र घोषित किया, उसको विकसित करेंगे, वहाँ पर कई सारी चीज़ों की व्यवस्थाएं करेंगे, अच्छे संसाधन देंगे तो रोजगार भी मिलेगा, ठीक है। जैसे कि कई सारे जो है वहाँ पर बिजनेस भी स्टार्ट हो जाएंगे, फिर अच्छे होटल आदि के लिए, तो लोगों को रोजगार भी मिलेगा।
स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना के तहत टैबलेट और स्मार्टफोन बांटे जाएंगे। इसके लिए उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 में 3600 करोड़ रुपए का प्रावधान भी किया गया है। तो स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना, इसका जो है इसकी योजना के बारे में पहले भी हमने पढ़ा है योजनाओं वाले वीडियो में। इसके अलावा इसका जो जिक्र है यहाँ पर भी किया गया है, बजट में किया गया था। ठीक है, तो यहाँ पर हमने बजट के कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखा। कुछ और काफ़ी सारे महत्वपूर्ण तथ्य हैं जिनको एक एक करके और आगे आने वाले वीडियोज़ में हम देखेंगे। तब तक के लिए आप सभी चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, इंपॉर्टेंट वीडियो आप तक पहुँचते रहें इसलिए बेल आइकन भी प्रेस कर दें। मोर अपडेट्स के लिए Online Exam Preparation का आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एंड ये study for civil services की कोई भी पेड ग्रुप से आप जुड़ना चाहते हैं तो इन नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं। तीन तीन नंबर आपको दिए गए हैं, किसी पर भी आप कॉल करेंगे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। Thank you for watching this video. जुड़े रहें चैनल के साथ, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, मुस्कुराते रहें। Thank you so much.